नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे COUNTER BORING OPERATION के बारे में, जो DRILLING MACHINE OPERATION का एक टाइप है। जानेंगे कि इस ऑपरेशन को कैसे किया जाता है और इस ऑपरेशन को करने का मेन पर्पस क्या रहता है। तो सबसे पहले बात करते हैं COUNTER BORING OPERATION को क्यों करते हैं। जब हम किसी वर्क पीस में DRILLING OPERATION के द्वारा होल को ड्रिल कर देते हैं, उसके बाद उस पर्टिकुलर होल के जो अपर एंड होता है, या कह सकते हैं कोई लिमिटेड पोर्शन उसका अगर है, उसके डायामीटर को हमें इंक्रीज़ करना है। सिलेंड्रिकली अलोंग इट्स लेंथ उसको इंक्रीज़ किया जाता है ताकि जो रिक्वायर्ड साइज़ है वो हमें मिल सके। तो एक प्रकार से हम जब भी COUNTER BORING OPERATION करते हैं, जो होल होता है उसमें दो डायामीटर बनते हैं। एक होता है स्मॉल डायामीटर जो हमने एग्जिस्टिंग होल से मिला है, और जो उसके टॉप एंड पर जो एनलार्जिंग डायामीटर है जो हमें COUNTER BORING OPERATION के बाद मिला है। इस ऑपरेशन को हम इसलिए करते हैं ताकि हम एक जो एंड होता है होल का, जो अपर एंड है, वहाँ पर एक सीट या शोल्डर एक प्रकार से तैयार कर दें, ताकि जब हम स्टड, बोल्ट या पिन को इंसर्ट करें तो उसका जो अपर एंड है वहाँ पर अच्छी तरह से अकोमोडेट हो जाए। अगर आप यहाँ पर देखें, ये जो हेड स्क्रू आपको नज़र आ रहे हैं, तो इसका जो हेड स्क्रू का जो ये हेड है, तो एक प्रकार से जो हमने जो एनलार्ज पोर्शन बनाया है डायामीटर को इंक्रीज़ करके, तो वहाँ पर ये पूरी तरह से फिट हो जाता है। बाकी जो थ्रेडेड पोर्शन होता है वो हमारे जो होल के अंदर वो चला जाता है। तो इसलिए हम COUNTER BORING OPERATION को करते हैं। तो एक प्रकार से इसमें स्मॉल डायामीटर और इसका जो अपर एंड है उसका लार्ज डायामीटर हमें मिलता है। इस ऑपरेशन को करने के लिए हम COUNTER BORING बार या काउंटर बोरिंग टूल का इस्तेमाल करते हैं। जैसा कि आपको इस डायग्राम में नज़र आ रहा है, ये काउंटर बोरिंग टूल होते हैं। ये इसका सैंक होता है, ये इसके जो कटिंग एजिज होते हैं जिसकी मदद से हम डायामीटर को इंक्रीज़ करते हैं, और ये जो पोर्शन होता है इसे हम पायलट कहते हैं। पायलट एक प्रकार से इस टूल के बिल्कुल बॉटम में होता है, और पायलट को हम इसलिए प्रोवाइड करते हैं ताकि हम जो टूल है उसको अच्छी तरह से अलाइनमेंट मिल सके, और जो हमने DRILLING OPERATION से जो होल ड्रिल किया था वहाँ पर हमें बिल्कुल कंसेंट्रिक एक प्रकार से मिल सकी, जब हम टूल को इंसर्ट करें तो पूरी तरह से कंसेंट्रिकली वो वहाँ पर इंसर्ट हो जाए। और जो पायलट होता है इसको हमें लुब्रिकेट करना ज़रूरी होता है लुब्रिकेटिंग ऑयल के द्वारा, क्योंकि जब हम COUNTER BORING OPERATION को कंप्लीट कर लेते हैं तो उसके बाद जो पायलट है उसको हम वर्क जो हमारा जो होल है उसमें वो ग्रिप ना हो, अच्छी तरह से उसको हम रिमूव कर सकें, इसलिए लुब्रिकेटिंग ऑयल का इस्तेमाल किया जाता है। और जो पायलट होता है ये COUNTER BORING टूल का स्मॉल डायामीटर एंड होता है, बिल्कुल बॉटम में ये लगा होता है। और जो COUNTER BORING OPERATION है इसमें जो हम फीड दे सकते हैं वो जीरो दशमलव जीरो जीरो दो से जीरो दशमलव जीरो जीरो पाँच इंच पर रेवोल्यूशन तक हम इसमें फीड दे सकते हैं। और जब हम इस ऑपरेशन को परफॉर्म करते हैं तो COUNTER BORING जो टूल है इसको हम ड्रिल चक पर माउंट करते हैं। ड्रिल चक जो स्पिंडल के साथ अटैच होता है और जब मोटर को ड्राइव करते हैं स्पिंडल रोटेट करता है, उसके बाद ड्रिल चक से होते हुए जो रोटेशन है वो हमारे COUNTER BORING टूल तक आती है। और जो COUNTER BORING टूल है वह भी रोटेट करता है और उसको फिर हम वर्क पीस की तरफ उसमें हम डायरेक्शन उसमें एक प्रकार से कहें तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में हम फीड देते हैं। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया COUNTER BORING OPERATION. इसमें क्या है कि स्टार्टिंग में जब हम COUNTER BORING OPERATION को शुरू करते हैं तो इसमें हैंड फीड दी जाती है स्टार्ट करते समय। उसके बाद जब हम प्रोडक्शन शॉप में इसका प्रयोग करते हैं तो पावर फीड का इसमें इस्तेमाल किया जाता है। तो आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया DRILLING MACHINE OPERATION का एक टाइप जिसका नाम है COUNTER BORING OPERATION. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्द ही हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।